एफसीआई ने छत्तीसगढ़ में क्यों स्टोरेज से मना किया? क्या इसलिए मना किया कि सूट बूट के दोस्तों की वहां स्टोरेज फैसिलिटी नहीं है? मेरी दूसरा सवाल है, क्या किसान अपनी आवाज जो वो उठा रहे हैं, क्या सरकार उनको पीड़ित कर रही, उनको दंडित कर रही है अपनी आवाज उठाने के लिए? मेरा तीसरा कंसर्न है और कांग्रेस पार्टी का तीसरा कंसर्न है that why has the government in such a rush to award majority of the food grain to their friend? अपने दोस्तों को ये फूड ग्रेन के अचानक से 17-18 में उस, उस double A L L Adani agro logistics limited को अचानक से क्यों ठेके मिलने चालू हो जाते हैं? क्यों वो कहते हैं कि आने वाला भविष्य बहुत सुनहरा है? क्यों वो अचानक से अपनी कंपनी को तैयार करते हैं आने वाले भविष्य के लिए? हम मांग करते हैं कि कृपया करके हमारे अन्नदाताओं के प्रति एम्पैथी दिखाएं, एपैथी नहीं, एम्पैथी। हमारे अन्नदाताओं के प्रति एम्पैथी दिखाते हुए हम मांग करते हैं कि तुरंत प्रभाव से इन तीनों काले कानूनों को वापस लें, क्योंकि इन तीनों काले कानूनों ने अपना असली रंग दिखाना चालू कर दिया है। मैंने आपको तीन उदाहरण दिए हैं। मध्य प्रदेश में दो सौ उनसत्तर में से सैंतालीस कृषि उपज मंडियां, सरकारी कृषि उपज मंडियां परमानेंटली बंद हो गई है। मध्य प्रदेश में एक सौ तैंतालीस, दो सौ उनसत्तर में से सरकारी कृषि उपज मंडियों के ट्रांजैक्शन पचास परसेंट से ज्यादा गिर चुके हैं। मध्य प्रदेश में देवास में जो व्यापारी है वो किसानों के ढाई हजार क्विंटल से ज्यादा दलहन को लेके दो करोड़ जिसकी मूल्य है उसको लेके गायब हो चुके हैं। मध्य प्रदेश के अंदर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग ने अपना असर दिखाना चालू कर दिया है। ये देखिए, कंपनियों ने फसल तो लगवा दी, लेकिन क्वालिटी का हवाला देकर अब अन्नदाताओं से वो फसल नहीं खरीदी जा रही। आप मुझे ये बताइए, ऐसा एक उदाहरण पूरे दुनिया में बता दीजिए, देश नहीं कह रहा हूं, पूरी दुनिया में, जहां पे सरकार एक एक्ट को इनेक्ट करने के बाद एक महीने बाद बोलती है हम संशोधन को तैयार है, इसका मतलब उस एक्ट में प्रॉब्लम है। एक महीने के अंदर आप अगर संशोधन के लिए तैयार हो, इसका मतलब that act had a primary issue with it. उस प्राइमरी इश्यू को आपको रिजॉल्व नहीं कर सकते, वो संशोधित नहीं हो सकता, उसको आप वापस लीजिए और नए कानून किसानों के साथ बैठकर बनाइए, नए कानून संसद में सांसदों के साथ बैठ के बनाइए, राज्यसभा में विपक्षी दलों के सांसदों को निष्कासित करके वॉइस वोट से कानून मत बनाइए, वोटिंग करवाइए, लोकतांत्रिक परंपराओं को साथ में लेकर नए कानून बनाइए। ये हमारी मांग है और यही हिंदुस्तान के अन्नदाताओं की मांग है।